अब आ जाते हैं ऐसे एरर्स पर, ऐसी अशुद्धियों पर जो तलपट को प्रभावित करती हैं। अब यहाँ पे समझना, जब मैंने बोला था कि ऐसी अशुद्धियाँ जो तलपट को प्रभावित नहीं करती उनको ठीक करना बहुत आसान होता है, क्योंकि आप जनरल एंट्री में जाकर के कर देते हो। तो वहाँ से शायद ऐसा कुछ लोगों को लगा हो कि जो अशुद्धियाँ तलपट को प्रभावित करती हैं उनको करेक्ट करना थोड़ा डिफिकल्ट होता होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आ, बहुत सारी ऐसी इसमें गलतियाँ हैं जो बहुत ही आसानी से हो जाती हैं। तो आ, दोनों ही तरह से चीजें बहुत आसान है अगर आपने कॉन्सेप्चुअली उन सारी चीजों को ठीक से समझ लिया, ठीक है। तो आ, बहुत आसान होता है। अब क्या होता है इसमें, नॉर्मली इस तरह की गलतियाँ केवल एक खाते में हो जाती हैं, ठीक है, दोनों में नहीं हो रही होती। अच्छा, तो क्या क्या होता है, किस किस तरह की गलतियाँ होती है उसको भी देखेंगे। अब इनको ठीक करने का तरीका क्या होता है, तो दो तरह से हम लोग नॉर्मली करते हैं। पहला तरीका होता है कि हम लोग जिस खाते में जिस तरह की गलती थी वहाँ पर हम लोग उस गलती को ठीक कर देते हैं और एक्सप्लेनेटरी नोट लिख देते हैं। क्या कर देते हैं, एक्सप्लेनेटरी नोट लिख देते हैं। एक्सप्लेनेटरी नोट का मतलब क्या हुआ, एक आपने व्याख्यात्मक टिप्पणी लिख दी कि भाई ऐसा ऐसा गलत हो गया था, इसको मैंने ठीक कर दिया है। अभी कैसे उसका उदाहरण मैं आपको करके बताऊँगा। और दूसरा जो तरीका होता है उसमें हम लोग को क्या करना होता है, एक सस्पेंस अकाउंट बनाते हैं, एक उचंती खाता बनाते हैं और उचंती खाता के सहारे हम लोग फिर अपने जर्नल में जाकर के एंट्री करते हैं। तो रोजना बचा में आप प्रविष्टि कर देते हो, जनरल एंट्री कर देते हो, तो वहाँ से भी हम लोग क्या कर देते हैं, इस तरह की जो अशुद्धियाँ थी उनका संशोधन किया जा सकता है। अब उदाहरण देख लेते हैं कुछ इस तरह की अशुद्धियों का जिसकी वजह से कोई एक ही खाता प्रभावित हो रहा होता है। अच्छा, तो पहला जो उदाहरण है वो हमारे में आता है योग में अशुद्धि। आपने टोटल किया, टोटल गलत कर दिया, सारी एंट्रीज ठीक थी लेकिन आपने टोटल गलत कर दिया। टोटल हम लोग कब करते हैं, जब लोग बैलेंस निकालने की कोशिश कर रहे होते हैं तो टोटल गलत कर देते हैं। अगर टोटल गलत कर नहीं देते, अगर टोटल गलत हो गया। अब टोटल गलत करने की जो गलती होती है उसको इंग्लिश में बोलते हैं एरर ऑफ कास्टिंग, ठीक है। कास्ट करने को हम लोग बोलते हैं यहाँ पर टोटलिंग, योग करने की गलती। आपको योग निकालना था जितना, मान लीजिए पंद्रह हजार आपने निकाल दिया बीस हजार, तो आपने क्या कर दिया, पाँच हजार की ओवर कास्टिंग कर दी। जब आप ज्यादा योग निकाल देते हो तो उसको बोलते हैं ओवर कास्टिंग। ऐसे ही आपका पंद्रह हजार निकालना था, पंद्रह हजार सही योग आना चाहिए था, आपने निकाल दिया बारह हजार, तो आपने क्या कर दिया, तीन हजार रुपए से अंडर कास्टिंग कर दी। तो दो चीजें होती है, ओवर कास्टिंग और अंडर कास्टिंग। अच्छा, अब कुछ दूसरी तरह की अशुद्धि है, वो क्या है, किसी खाते के योग को आगे ले जाने में अशुद्धि। तो जो भी बैलेंस है, ठीक है, जो आ, आप कैरी फॉरवर्ड करते हो ना, बैलेंस आता है, फिर आप उसको कैरी फॉरवर्ड कर रहे होते हो, तो वो कैरी फॉरवर्ड करके आपने उस टाइम पर जब कैरी फॉरवर्ड करे तो आपने उसमें गलती कर दी, तो एक ही तरफ हुआ, ठीक है, एक ही जगह पर प्रभावित हो रहा है, तो ऐसी एरर भी क्या हो जाती है, सिर्फ एक को प्रभावित कर रही है, इसलिए वो ऐसी अशुद्धि हो जाएगी जो Trial balance को अफेक्ट कर रही होगी। अच्छा, तो इसको हम लोग बोलते हैं एरर ऑफ कैरिंग फॉरवर्ड। तीसरी शेष की अशुद्धि, जो एरर ऑफ बैलेंसिंग, आपने बैलेंस निकाला तो बैलेंस कैसे निकालते हैं, जिस साइड में ज्यादा होता है जिसमें कम होता है तो कम वाली साइड पर फिर से जो गैप होता है, जो डिफरेंस होता है उसको लिख देते हैं, और जो डिफरेंस होता है उसी को फिर आगे हम कैरी फॉरवर्ड कर देते हैं। तो यहाँ पर इसको ले जाने में अगर गलती कर दिया, निकालने में गलती किया तो वो हो गया एरर ऑफ बैलेंसिंग। अब क्या हुआ, चौथा, सही खाते की गलत राशि से खतौनी कर दी, ठीक है, सही अकाउंट में आपने किया लेकिन गलत राशि से कर दिया। आपको करना था पांच हजार रुपए से डेबिट, आपने कर दिया चार हजार रुपए से डेबिट, ठीक है, तो इस तरह की गलतियां। अच्छा, पांचवा क्या है, सही खाते के गलत पक्ष में आपने खतौनी कर दी, करना था डेबिट साइड पर, आपने कर दिया क्रेडिट साइड पर, ठीक है। ऐसे ही और उदाहरण है, गलत राशि से गलत पक्ष में आपने खतौनी कर दी, अकाउंट सही है, सही अकाउंट है, मान लीजिए आपको परचेजेस अकाउंट में करना था, क्रय खाते में करना था, तो क्रय खाते में ही आपने एंट्री की, करना था डेबिट साइड पर, कर दिया क्रेडिट साइड पे, लेकिन साथ में जो अमाउंट था इस बार वो भी गलत है, तब भी एक ही खाता प्रभावित हुआ ना, सिर्फ वही परचेजेस अकाउंट ही तो प्रभावित हुआ, बाकी कोई दूसरा खाता तो प्रभावित हो नहीं रहा है, तो यहां पर भी इसी श्रेणी में ही आएगा, ठीक है। ऐसा मत मान लेना कि इसमें दो चीजें, दो चीजें लेकिन खाता एक ही है। हम लोग किसकी बात कर रहे हैं कि एक ही खाते में सामान्य रूप से जब हम लोग तलपट प्रभावित करने वाले अशुद्धियों को देखते हैं तो एक ही खाता प्रभावित हो रहा होता है। अच्छा, और फिर क्या है, सातवां है कि भाई आपने तलपट में ही Trial balance के टाइम पर ही, जिसको बनाते ही हम लोग मुख्य रूप से अशुद्धियों का संशोधन करने के लिए हैं, उसमें किसी खाते को आपने जो है मेंशन करने से भूल गए, दिखाने से आप भूल गए। अच्छा, तो ये कुछ कुछ ऐसे उदाहरण हैं जिस तरह के उदाहरण, इस तरह की अशुद्धियों में हम लोग क्या कर रहे होंगे, इस तरह की अशुद्धियों में जो Trial balance है वो भी अफेक्ट हो रहा होता है। अच्छा, ये वाली अशुद्धि देखो, योग में अशुद्धि है ना, ये वाली अशुद्धि देख लो, किसी खा, सही खाते में गलत राशि से आपने खतौनी कर दी, ठीक। तो अब इस तरह की जो गलतियां होती है ना, इसमें क्या तरीका होता है, दो तीन तरीके हो सकते हैं। एक तरीका तो बहुत ही आसान होता है, आपने मान लीजिए जर्नल एंट्री कर रहे थे और जर्नल एंट्री में आपने गलत वैल्यू कहीं पर एक लिख दी, लिखना पांच हजार था, लिख दिया आपने चार हजार, तो मान लीजिए आपने पांच हजार लिखा, ठीक है, क्या है पांच हजार लिखा हुआ था, लिखना था आपको चार हजार, कुछ भी हो सकता है, डेबिट हो सकता है, क्रेडिट हो सकता है, किसी भी पक्ष में हम लोगों को बस ये बताया हमने वैल्यू यहाँ पर गलत लिख दी है। अब इसको सही करने का दो तरीके होते हैं। एक तो तरीका ये होता है कि आपने इसको एक सीधी लाइन से काटा, ऊपर चार हजार लिखा और यहीं पर आपने अपना साइन कर दिया, ठीक है, इसी को हम लोग बोलते हैं इनिशियल लाइन, ठीक है। ये सॉरी ऐसे हटा देते तो आपको समझ में आ जाएगा। आपने क्या कर दिया, हस्ताक्षर कर दिया, सिग्नेचर कर दिया आपने, मतलब जो भी इसका अकाउंटेंट है। तो यहां पर क्या हो जा रहा है, दिख जा रहा है कि भाई ये गलत था, काट दिया आपने, सही लिख दिया और उसके बाद उसके हस्ताक्षर कर दिया, तो इससे क्या स्पष्ट हो गया कि गलती की गई थी उसको ठीक कर लिया गया, ठीक है। दूसरा क्या होता है, दूसरा तरीका होता है कि हम लोग जो डिफरेंस होता है उससे हम एक दूसरी एंट्री करते हैं। अब मान लीजिए, मान लीजिए इसी उदाहरण को देखते हैं, ये हमारा मान लीजिए डेबिट साइड है, कोई भी है, ये हमारा क्रेडिट साइड है।
डेबिट साइड हमने कर रखा है पाँच हज़ार, हमें करना था चार हज़ार, तो हम क्या कर देंगे, हम एक हज़ार से क्रेडिट कर सकते हैं। लेकिन जब एक हज़ार से क्रेडिट करेंगे तो यहाँ पर हम जो विवरण होता है ना, जो पर्टिकुलर्स में आप लिखते हो, वहाँ पर आप क्या लिख दोगे, वहाँ पर लिख दोगे कि ये आपने जो त्रुटि की थी ना उसकी वजह से आप ये एंट्री कर रहे हो। तो आप बता दोगे कि इस इस दिन की त्रुटि है ये, तो आप वो इवेंट लिख दोगे या उस डेट को लिख दोगे, आप मेंशन कर दोगे विवरण में कि ये इस दिन की गलती की वजह से हम लोग ये एंट्री कर रहे हैं। और साथ में ये जो एंट्री एंट्री है इसका आपने क्या किया, ये विवरण में तो दे ही दिया, और साथ में अकाउंट के लास्ट में आप क्या कर दोगे, यहाँ पर एक्सप्लेनेटरी नोट दे दोगे कि ये जो एंट्री है वो किस लिए की गई थी। आपने यहाँ पर विवरण में लिख दिया, लेकिन साथ में आप बता दे रहे हो कि ये वाली जो एंट्री उसके लिए आपने एक एक्सप्लेनेटरी नोट डाल दिया। तो दोनों तरीके हैं, ये तरीका भी अच्छा है, ये तरीका भी सही है, दोनों तरीके सही हैं। ये काफी छोटा तरीका है। अच्छा, अब कुछ लोग बहुत ही होशियार होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, वो कहते हैं कि नहीं सर ऐसे तो नहीं करेंगे, हम क्यों काटा पीटी करें, ऐसा करते हैं, ये पाँच हजार लिखा हुआ था, लिखना चार हजार था, तो क्या करते हैं, डस्टर लेते हैं, बिगाड़ देते हैं इसको, और बिगाड़ने के बाद से यहाँ पे चार हजार लिख देते हैं। अब तो सही हो गया है ना। <laughs> ये सही नहीं है, ये गलत है यार। ये गलत इसलिए है क्योंकि जो अकाउंटिंग होती है ना, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन कितने सारे लोग यूज करते हैं, आपसे गलती हो सकती है, लेकिन उस गलती को आपने देखा कि व्हाइटनर लगा करके या फिर इरेज करके अगर आप उसको ठीक कर दे रहे हो तो उसकी प्रामाणिकता पर बहुत बड़ा एक क्वेश्चन मार्क आता है। और याद करिए, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन में रिलायबिलिटी, जो विश्वसनीयता है, वो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो अगर आप इस तरह की हरकत करते हो कि आपको सब कुछ सही सही दिखे, व्हाइटनर लगा दो, इरेज कर दो, तो उससे विश्वसनीयता ही खत्म हो जाती है। गलती हुई है, आप गलती दिखाओ कि हाँ गलती हो गई है, पांच हजार को आपने काट दिया, चार हजार लिखा, आपने हस्ताक्षर कर दिया, तो उस गलती का एक्नॉलेजमेंट हो गया कि जो कुछ भी किया गया है वो सही पारदर्शी तरह से किया गया है, कोई इंटेंशन, कोई नियत गलत नहीं है। इस तरह की चीजें आपने पांच हजार को बिगाड़ी दिया, दिख ही नहीं रहा है, चार हजार लिख दिया और आप खुश हो गए, ये नहीं करते हैं। अच्छा, दूसरा तरीका क्या होता है कि आपने उसी को एंट्री को ठीक कर दिया, जैसे पांच हजार एक, एक हजार से ज्यादा आपने डेबिट कर दिया था तो आपने एक हजार से क्रेडिट कर दिया, और क्रेडिट करने के साथ ही आपने वहां का विवरण लिख दिया और साथ में आपने अकाउंट में एक्सप्लेनेटरी नोट भी लगा दिया। अब क्या करते हैं, हमारा बचा है सस्पेंस अकाउंट, और साथ में इसी पर बेस्ड जो अच्छे एग्जाम्पल्स हैं, कुछ डिटेल एग्जाम्पल्स, उनको भी हम लोग देखेंगे आगे। अब देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग कोई व्याख्यात्मक टिप्पणी करके नहीं करना है या क्यों नहीं करना है, जो हमें पता नहीं कर पाए, हम ये नहीं पता कर पाए कि किस पर्टिकुलर अकाउंट में एक तरफा गलती होने की वजह से हमारा Trial balance संतुलित नहीं हो रहा। Trial balance को कैसे प्रभावित किया जा रहा है, प्रभावित करने का मतलब ही यही है कि जो हमारा तलपट है, जो हमारा Trial balance है, वो बैलेंस नहीं है, ठीक, दोनों तरफ उसमें जो भी एंट्रीज हैं वो बराबर नहीं हो रही हैं। और ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं, जो भी अकाउंटेंट है, जो भी हमारा लेखाशास्त्री है, उसको क्या करना पड़ता है, लेखापाल है, तो लेखापाल को आगे का काम करना ही पड़ता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने ही है। और ऐसी स्थिति में जब उसको आगे का काम करना ही है और उसको दिख रहा है कि ट्रायल तो बैलेंस है नहीं, तो जिस साइड भी कमी होती है, ठीक है, आप Trial balance में तलपट में क्या करेंगे, जिस साइड भी आपको कमी दिख रही है, मान लीजिए इस साइड आपको कमी दिख रही है, ठीक, यहाँ पर मान लीजिए जो भी बैलेंस है, मान लीजिए यहाँ पर एक लाख है और यहाँ पर आपको अस्सी हजार मिला, तो आप क्या करोगे, आपको इस तरफ कमी दिख गई, तो इस वाले केस में आप यहाँ पर क्या करोगे, बीस हजार रुपए या जो भी बीस हजार जो भी इकाई हो, उससे आप क्या करोगे, उसको एक अकाउंट बनाओगे, किसी भी साइड बना दिया जाता है, जिस साइड कमी हो उस साइड। ऐसा नहीं है कि अब इसको क्या करेंगे, ये जो बना दिया इसको हम लोग डाल देंगे किसमें, सस्पेंस अकाउंट में, उचंती खाते में, ठीक है। उचंती खाते का मतलब ये हुआ कि ये टेम्परेरी बेसिस पर हमने बना रखा है, हमें पता ही नहीं है कि किस अकाउंट में गलती होने की वजह से हमें ये बनाना पड़ रहा है, ठीक है। अच्छा, फिर क्या होगा, मान लीजिए आपने बना दिया, उसके बाद से आपका क्या होगा, Trial balance हो गया। अब Trial balance होने के बाद से आप क्या करोगे, आगे के जो भी काम है वो अपना कर सकते हो। लेकिन अभी इसमें ये कमी बाकी है ना कि सस्पेंस अकाउंट तो आपने जुगाड़ के लिए बना दिया, वास्तव में कुछ ना कुछ जो जहाँ से मूल रूप से गलती स्टार्ट हुई है वो तो हमने आइडेंटिफाई हमने किया ही नहीं अभी। लेकिन हम लोग सस्पेंस अकाउंट से हम आगे का काम कर पाए, काम हमारा आगे के लिए बढ़ जाए, इसलिए बना लेते हैं। और जब हमें पता चलता है कि किस पर्टिकुलर अकाउंट में गड़बड़ी थी, तो फिर हम क्या करते हैं, फिर जो भी हमने सस्पेंस अकाउंट में अमाउंट डाला होता है उसी के लिए हम रिवर्स एंट्री कर देते हैं उस खाते के साथ। रिवर्स एंट्री किसमें, सस्पेंस अकाउंट में, और उस खाते में जो ओरिजिनल एंट्री होनी चाहिए तो जो नहीं हो रखी थी उसको हम वहां पर एडजस्ट कर देते हैं। क्या कर देते हैं, एडजस्ट कर देते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, उसके लिए हमें फिर एक जनरल एंट्री करनी रहती है और उस जनरल एंट्री के साथ ही जो हमारा सस्पेंस अकाउंट है वो बंद किया जा सकता है। अच्छा, अब ऐसा भी हो सकता है कभी-कभी कि सस्पेंस अकाउंट आपका क्या है, जो Trial balance बना रहे हो तब आपको जो दोनों साइड में अंतर दिख रहा है उस अंतर की कमी को पूरा करने के लिए है। अब ये कमी जरूरी नहीं है कि किसी एक ही खाते से आए, हो सकता है कई खातों में आपने गड़बड़ किया हो, तो कई खातों में अगर गड़बड़ हो जाएगा तो सस्पेंस अकाउंट तब तक सस्पेंड नहीं होगा जब तक वो सारे खाते आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे। उसमें जो सस्पेंस अकाउंट में जो बैलेंस है, जो अमाउंट है, वो चेंज हो सकता है, कम ज्यादा हो सकता है, लेकिन वो कंप्लीटली तभी खत्म हो पाएगा जब सारे अकाउंट जिनमें गड़बड़ी थी वो आप दूर कर पाओ। तो हम लोग सस्पेंस अकाउंट को भी खत्म कर सकते हैं वापस। क्यों? क्योंकि वो एक, एक तरह से अपना काम आगे बढ़ाने के लिए एक तरह की जुगाड़ है। तो अब पूछा जाए कि सस्पेंस अकाउंट कोई अकाउंट होता है क्या, तो देखो जो हमारे खातों का वर्गीकरण होता है, लेजर होता है, उसमें हम लोग सस्पेंस अकाउंट नाम का अकाउंट बनाते नहीं अलग से। वो सिर्फ और सिर्फ एक तरह की जुगाड़ है जब हमारा Trial balance में मिलान नहीं हो रहा, उस मिलान की, की स्थिति को ठीक करने के लिए कि हम आगे का काम कर पाए, इसलिए बनाते हैं। अब इसी पर एक छोटा सा उदाहरण है, उसको देख लेंगे तो आपको क्लैरिटी मिल जाएगी क्या होता है, और फिर हम इस पर एक व्यवस्थित उदाहरण देखेंगे अपने अगले वीडियो में, जिसमें आपको सारी चीजें काफी ठीक से समझ में आ जाएंगी। सस्पेंस अकाउंट को बेहतर तरह से समझने के लिए एक उदाहरण देखते हैं। इस उदाहरण में एक कोई संस्था है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, उसका विक्रय बही है। विक्रय बही का मतलब क्या हुआ, सेल्स बुक हो गई। अब सेल्स बुक में हम लोग ने जो भी एंट्रीज कर रखी है, तो अशोक ट्रेडर्स को आपने कुछ बीस हजार रुपए का उधार पे दिया तो उनकी आपने एंट्री कर दी। विमल सर्विस सेंटर को किया तो दस हजार रुपए का, चोपड़ा एंटरप्राइजेस को किया पांच हजार का, और दिवाकर एंड सन्स को किया पंद्रह हजार का। तो ये आपने अपने सेल्स बुक में एंट्री कर रखी है।
अब इस सेल्स बुक से हमने पोस्टिंग की होगी, खतौनी की होगी। तो खतौनी करने के टाइम पर क्या हुआ, जो दिवाकर एंड सन्स है ना, उनको जो विक्रय की खतौनी है वो उनके खाते में नहीं की गई। मतलब दिवाकर एंड सन्स के खाते में भी हमें क्या करना था, पंद्रह हजार रुपए से डेबिट कर देना था, नाम पक्ष में कर देने थे पंद्रह हजार रुपए। क्यों? क्योंकि आपने उनको उधार पर पैसे बेचे हैं। तो अब उनके अकाउंट से आपको पैसे मिलने वाले थे और बाकी सेल्स अकाउंट को जो है, जो विक्रय खाता है उसको आप क्या कर दोगे, क्रेडिट कर दोगे पंद्रह हजार से। तो आपने सेल्स को तो पंद्रह हजार से क्रेडिट कर दिया, या पंद्रह हजार की जगह आप क्या कर सकते हो, सब कुछ को आप मिला लोगे तो कितना आ रहा है, पचास हजार। तो टोटल आपने उस टाइम पीरियड में, और सेल्स अकाउंट हम लोग करते हैं ऐसा ही है कि जो एक टाइम पीरियड होता है उस पूरे टाइम पीरियड में देखते हैं, तो पचास हजार रुपए से आपने क्या कर दिया, क्रेडिट कर दिया, किसको, सेल्स को, सेल्स अकाउंट विक्रय खाते को। लेकिन आपने जब अलग अलग डेबिट अकाउंट को डेबिट करना स्टार्ट किया, अलग अलग जिन लोगों ने सामान खरीदा उनके अकाउंट को डेबिट करना स्टार्ट किया, तो आपने एक अकाउंट छूट गया गलती से। अब ऐसी स्थिति में क्या हुआ, ये एरर ऑफ ऑमिशन है, आपसे छूट गया, एक अकाउंट छूट गया और एक ही तरफा छूटा है। सेल्स में सब कुछ ठीक है, सबके खातों में ठीक है, एक खाते में आपकी गड़बड़ी हो गई। अब ऐसी स्थिति में क्या होता है कि अशोक, देखो तो होगा क्या क्या, अशोक ट्रेडर्स का जो खाता है वो आपने क्या किया, बीस हजार से डेबिट कर दिया, ठीक, और ये तो सिर्फ बैलेंस है, ठीक है, ये तो बैलेंसिंग एंट्री है, इसको आप स्टार्टिंग में तो हम नहीं करेंगे, देख रहे हैं कि हमने इस टाइम पीरियड में एक ही बार उनको बेचा है तो बीस हजार रुपए से ये बैलेंस कर दिया। ऐसे अशोक जी के बाद कौन आ जाएगा, अशोक जी के बाद आ जाएंगे आपके विमल सर्विस सेंटर और चोपड़ा एंटरप्राइजेस, इनका भी दस हजार और पांच हजार से होगा। देखिए दस हजार से आपका हो गया विमल सर्विस सेंटर का और पांच हजार से हो गया आपका चोपड़ा एंटरप्राइजेस का। लेकिन इसके बाद दिवाकर एंड सन्स का खाता नहीं है, देख रहे हैं आप, दिवाकर एंड सन्स का खाता जो है वो गायब है। क्यों? क्योंकि हमने उनके एंट्री नहीं की थी डेबिट अकाउंट में जो करना था पंद्रह हजार का, ठीक है, तो दिवाकर एंड सन्स का खाता नहीं है। अब क्या करेंगे, विक्रय खाता तो आपको पता ही है, आपने जो टोटल था ना विविध विक्रय, इसी को हम लोग इंग्लिश में लिख देते हैं सन्ड्रीज। क्या लिखते हैं, जो विविध, जो भी सारी चीजें उनको मिलाकर के विविध बोल देते हैं, तो सन्ड्रीज बोल देते हैं। वो कितने का था, पचास हजार का टोटल, ये भी लिख दिया। तो अब आप यहां से देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि यार जो डेबिट अमाउंट है ना वो देखो बीस हजार यहाँ से हो रहा है, दस हजार यहाँ से हो रहा है और पांच हजार यहाँ से हो रहा है, तो टोटल जो डेबिट अमाउंट आ रहा है वो कितना जा रहा है, पैंतीस हजार आ रहा है। लेकिन सेल्स अकाउंट क्रेडिट कितने से रखा है, पचास हजार से, तो कुल मिलाकर के पंद्रह हजार रुपए का डिफरेंस है। अभी पंद्रह हजार रुपए कहाँ गड़बड़ हुआ हमें नहीं पता, और हमें आगे के अकाउंट्स, आगे के स्टेटमेंट्स बनाने हैं, तो वो आगे के स्टेटमेंट्स हम बना पाए इसलिए हम क्या करते हैं, हम पंद्रह हजार रुपए का सस्पेंस अकाउंट बनाते हैं। सॉरी, सस्पेंस अकाउंट को हम लोग हिंदी में बोलते हैं उचंती खाता। तो उचंती खाता बना करके हम लोग क्या कर देंगे, आगे की एंट्रीज में बढ़ जाएंगे। और आप समझिए, तो हम लोगों ने क्या किया, एक उचंती खाता बना दिया। क्यों किया ऐसा, क्योंकि पचास हजार रुपए का योग है किधर, जमा पक्ष में क्रेडिट में, और नाम पक्ष यानी कि क्रेडिट डेबिट साइड है पैंतीस हजार। तो तलपट में जो पंद्रह हजार रुपए है वो एक तरफ आपको क्या दिखेगा, क्रेडिट साइड पर ज्यादा दिखेगा पंद्रह हजार का। तो तलपट आपका बैलेंस नहीं है, ट्रायल जो है वो बैलेंस नहीं है, तो Trial balance बना ही नहीं ठीक से, उसमें आपको दिख रहा है कि Trial balance में दोनों पक्ष हैं वो बराबर नहीं है। अब इस स्थिति में आपने सस्पेंस अकाउंट बना करके तब हमें डालना होता है, क्या करना होता है, सस्पेंस अकाउंट की जरूरत। और जैसे ही हमें पता चल जाएगा कि दिवाकर एंड सन्स का की वजह से ऐसा हुआ था। तो हम क्या करेंगे, बाद में हम सस्पेंस अकाउंट को जो हमने अभी पंद्रह हज़ार से डेबिट कर रखा है तो सस्पेंस अकाउंट को हम क्रेडिट कर देंगे और दिवाकर एंड सन्स अकाउंट को डेबिट कर देंगे। तो एक नई जनरल एंट्री बनकर के आएगी, तब आएगी जब हमें पता चल जाएगा कि दिवाकर एंड सन्स के अकाउंट में हमने एंट्री नहीं की तो इसलिए ऐसा हुआ था, ठीक है, तो वो हो जाएगा। तो इस हिसाब से हम लोगों ने सस्पेंस अकाउंट को भी देख लिया। जो ऐसी गलतियाँ, ऐसी अशुद्धियाँ, ऐसे एरर्स जो Trial balance को भी गलत कर देती हैं, उसको भी प्रभावित करती हैं, Trial balance को बैलेंस नहीं होने देती हैं, ऐसे एरर्स को कैसे कैसे ठीक किया जा सकता है उसको हम लोगों ने कॉन्सेप्चुअली इस वीडियो में समझा है। आगे इसी पर बेस्ड उदाहरण देखेंगे जिससे आपको और क्लैरिटी मिलेगी। कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। बाकी नोट्स, चैप्टर वाइज नोट्स ApniClass डॉट इन आपको Website पर मिल जाएंगे और हम लोग मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।
इस वीडियो के प्रायोजक हैं आप, और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो पैट्रियन पर जाकर या फिर स्क्रीन पर दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन कर अपना योगदान जरूर दें।